श्री गोधाम महातीर्थ पथमेड़ा के द्वारा संचालित प्रमुख प्रकल्पों में श्रद्धेय गौऋषि स्वामी श्री दत्त शरणानंद जी महाराज के मार्गदर्शन में धन्वंतरी गौ चिकित्सा विभाग कार्य करता है। इस धन्वंतरी गौ चिकित्सा विभाग में निराश्रित, दुर्घटनाग्रस्त और गंभीर बीमार गोवंश के चिकित्सा की संपूर्ण व्यवस्थाएं उपलब्ध रहती है। हम में से भी कोई देवयोग से, हमारे पूर्व जन्मों के कुछ कर्मों से कई कई बार हमें भी चिकित्सालय में भर्ती होना पड़ता है। तब हम लोग देखते हैं आईसीयू विभाग होता है, आईसीयू विभाग होता है, एक्सरे होता है, सोनोग्राफी होती है, ऑपरेशन होता है, पट्टी बंधन कक्ष होता है, ओपीडी होती है। इस प्रकार के अलग अलग विभाग चिकित्सालय में होते हैं। ये सारे विभाग पूज्य गौमाता के लिए श्री गोधाम महातीर्थ पथमेड़ा द्वारा सेवित समस्त प्रकल्पों में श्री धन्वंतरी गौ चिकित्सा विभाग के माध्यम से होते हैं। आप एक कल्पना कीजिए, इस गर्मी की दोपहरी में किसी सड़क पर किसी मोटरसाइकिल से, चार पहिया वाहन से कोई गोवंश टकरा जाए, सड़क पर गिर जाए, उसका पांव टूट जाए, उसके सर टूट जाए, उसकी रीढ़ की हड्डी पर चोट लग जाए, रक्त का स्त्राव हो रहा हो, पीड़ा से वो करा रहा हो, कौन रुकेगा उसके पास में? कौन उसके पानी की व्यवस्था करेगा? कौन उसके लिए चारे की या पौष्टिक आहार की व्यवस्था करेगा? कौन उसके चिकित्सा की व्यवस्था करेगा? कौन उसके लिए छाया की व्यवस्था करेगा? वह जब तक वहाँ रहेगा, श्वान और कौवे उसको जीवित अवस्था में परेशान करेंगे, प्रताड़ित करेंगे। उस गोवंश की सेवा के लिए कौन रहेगा? तो उस गोवंश की सेवा के लिए आप जैसा उदार बना गोभक्त समुदाय समाज रहेगा। और उसकी सेवा कहाँ पर होगी? श्री गोधाम महातीर्थ पथमेड़ा द्वारा सेवित समस्त प्रकल्पों में धन्वंतरी गौ चिकित्सा विभाग में होगी। धन्वंतरी गौ चिकित्सा विभाग मात्र चिकित्सालय नहीं है कि जहाँ ले जाकर गाय माता को छोड़ दिया दुर्घटनाग्रस्त गौ माता को और डॉक्टर अपना काम करेंगे, ऐसा नहीं है। संपूर्ण जीवन गौ सेवा में लगाने वाले ब्रह्मचारी, संत और महात्मा वहाँ अपने हाथ से उन गौ माताओं की सेवा करते हैं। आप देखिए, केवल वेतन भोगी चिकित्सक और कंपाउंडर और ग्वाले ही नहीं, संपूर्ण जीवन जिन्होंने अपना गौमाता की सेवा में लगा दिया है, ऐसे संत महात्मा और ब्रह्मचारी वहाँ नियमित गौ सेवा अपने हाथ से करते हैं। आपके किसी परिजन में कोई माता पिता दादा दादी बीमार हो जाए, नर्स उसका इलाज करे, नर्स उसकी सेवा करे, उससे उनको आनंद की अनुभूति होगी। या अगर परिवार का कोई सदस्य उनका इलाज करे, उनको स्पंज कर देवे, उनको दवाई दे देवे, उनको भोजन करा देवे, किससे उनको आनंद की अनुभूति होगी? निश्चित रूप से परिवार के सदस्यों द्वारा की हुई सेवा से उनको अत्यधिक आनंद की अनुभूति होगी, उनकी पीड़ा कम होगी। ठीक वैसा ही प्रयास श्रद्धेय गौऋषि जी महाराज जी की आशीर्वाद से हम लोग वहाँ करने का प्रयत्न करते हैं। पूर्णकालिक समय देने वाले ऐसे संत महात्मा और ब्रह्मचारी श्री धन्वंतरी गौ चिकित्सा विभाग में नियमित सेवा देते हैं। साथ में ऐसे ऐसे गौ चिकित्सक और चिकित्सा करने वाले लोग और ग्वाले जिन्होंने 10-10 15-15 वर्षों से यही काम कर रहे हैं, वो उस विभाग में रहते हैं।
ऐसी गौमाता जो दुर्घटना से खड़ी नहीं हो सकती तो उसको उसी के स्थान पर बैठे बैठे दिन में पांच बार पलटाना, ताकि उसके घाव नहीं हो जाए। दिन में पांच बार स्थान को परिवर्तन करना, पहले वाले स्थान को बिल्कुल मिट्टी लेवल करना, सूखी मिट्टी बिछाना, उसके बाद में उसको उस पर पलटना, ऐसा दिन में पांच बार। आपको जानकर अचंभा होगा, ऐसी ऐसी गौ माताएं जिनकी रीढ़ की हड्डी की चोट है, दो दो साल से एक स्थान पर विराजी है, उनकी गड्डी, उनकी शरीर पर एक भी बैड सॉइल, जिसको अपन लोग चिकित्सा की भाषा में बैड सॉइल कहते हैं, मारवाड़ी में चांदी कहते हैं, चांदी पड़ जाती है शरीर में एक स्थान पर रहने से, वैसी एक भी आपको नहीं मिलेगी। जबकि चिकित्सालय में जहाँ सारी सुविधाएं हैं, वहाँ महीने, दो महीने, तीन महीने बाद मनुष्य के वो बैड सॉइल चांदी पड़ जाती है। ऐसी एक भी चांदी उन गौमाताओं के शरीर पर आपको उस स्थान पर नहीं मिलेगी, क्योंकि वो सेवा में लगे हुए ग्वाले बिल्कुल समय पर वहाँ पर जो जिम्मेदारी देख रहे हैं, उन ब्रह्मचारियों और संतों के मार्गदर्शन में उसको पलटी दिलवाते हैं समय समय पर। इसलिए उसके शरीर पर आपको एक भी घाव बैठ बैठे हुए इसलिए नहीं मिलेगा। दुर्घटना से घाव लग गया वो तो रहेगा, वो तो धीरे धीरे समय के अनुरूप ठीक होगा, परंतु इस प्रकार से कोई घाव उसके शरीर में नहीं पड़ेगा। ये पहली सेवा। उसके बाद में जिन गौमाताओं को, दुर्घटनाग्रस्त गौमाताओं को लाए, किसी का पाँव अगर ऐसा है जिसका ऑपरेट करना है तो वहाँ पर ऑपरेशन की सारी व्यवस्था है, एक्सरे मशीन है, प्रशिक्षित डॉक्टर हैं और ऑपरेट करके उनको पाँव का इलाज कर दिया जाएगा, सींग का इलाज कर दिया जाएगा। सींग कैंसर इतना बढ़ गया है कि गौमाताओं के सींग का इलाज करके उसके जो कैंसर से ग्रस्त सींग है उसको हटा दिया जाता है। उसकी दो ढाई तीन महीने तक पट्टी होती है, तब जाकर वो सींग कैंसर ठीक होता है। और सींग कैंसर एक ऐसी बीमारी है, अगर गौमाता का समय पर इलाज नहीं हुआ तो सींग कैंसर आंख के माध्यम से फूट करके बाहर आता है और उस गौमाता का दृश्य दर्शन हम आंखों से करें इतना सामर्थ्य हमारे हृदय में नहीं होता, इतनी विकट उसकी परिस्थिति होती है। तो ऐसे सैकड़ों सींग के ऑपरेशन, सींग कैंसर के ऑपरेशन श्री गोधाम पथमेड़ा में होते हैं और वो गोमाताएं वहां पर विराजमान है। ऐसे छोटे बछड़े जिनकी माँ के थन में या तो दूध नहीं है या उनकी माँ उनको जन्म देते समय सिधार गई है, ऐसे सैकड़ों बछड़ों को वहाँ के ग्वाले, जिनको उन बछड़ों ने और बच्चियों ने अपनी माँ ही मान लिया है, वह उन्हें बोतल से दूध पिला करके बड़ा करते हैं। प्रतिदिन पाँच से सात क्विंटल दूध गोधाम पथमेड़ा के दो प्रमुख प्रकल्पों में ऐसे बछड़ों को लालन पालन में लगता है। आप सेवा के हजारों तरीके हैं, आप अपने सामर्थ्य अनुसार एक दिन, दो दिन, पाँच दिन, पचास दिन, एक वर्ष उस दूध की सेवा का मनोरथ ले सकते हैं। उस दूध की सेवा का मनोरथ भी आप ले सकते हैं। प्रतिदिन ऐसी जितनी भी गौमाताएं हैं जो अपने स्थान से उठ नहीं सकती, उन सभी गौमाताओं को श्रद्धेय महाराज जी के आदेशानुसार बाजरे की रोटी रात को बनती है, उस पर देसी गौमाता का घी चुपड़ता है और सुबह गौमाता को जिमाई जाती है बैठी बैठी गौमाताओं को, क्योंकि उनको चारा उतना आसानी से पच नहीं सकता। और फिर सुबह बाजरे की रोटी जो बनेगी उसको पुनः देसी घी से चुपड़ना और शाम को जिमाना, क्योंकि तत्काल बनाकर जिमाएंगे तो बाजरे की तासीर गर्म होती है, इसलिए सुबह बनाकर शाम को जिमाना, शाम को बनाकर सुबह जिमाना। ऐसी लगभग एक हज़ार रोटी बाजरे की प्रतिदिन उन गौमाताओं को जिमाई जाती है।
वह सेवा भी हम सभी सज्जन उसको भी प्राप्त कर सकते हैं। एक बाजरे की रोटी लगभग पंद्रह से बीस रुपए में तैयार होती है। हम अपनी सामर्थ्य अनुसार एक दिन, दो दिन, पाँच दिन, दस दिन, पचास दिन, सौ दिन, वर्ष भर बाजरे की रोटी की सेवा भी हम लोग स्वीकार कर सकते हैं। प्रतिदिन इन सभी प्रकल्पों में लगभग एक लाख रुपए की औषधि की आवश्यकता रहती है। लगभग एक लाख रुपए की औषधि की आवश्यकता इन समस्त प्रकल्पों में औषधियों की रहती है। हम सब लोग अपने सामर्थ्य अनुसार उस औषधि की सेवा का लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। ग्वालों और चिकित्सकों के वेतन का तो कोई विषय ही नहीं है, उसको कभी गणना भी नहीं करते, क्योंकि सेवा में लगे लोगों, लोगों की मानदेय की गणना उनकी सेवा का अपमान है। पर ऐसे खूब सारे वहाँ पर विषय हैं जिनमें हम सेवा का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। उन समस्त गौमाताओं को उन्हीं के स्थान पर हरा चारा कुतर करके प्रतिदिन भोजन करवाया जाता है। साथ में सूखे चारे में उनकी रुचि और उनके स्वास्थ्य के अनुरूप किसी को जौ, किसी को ग्वार की चूरी, किसी को पौष्टिक आहार, किसी को मूंग, किसी को मूंगफली, किसी को तेल, इस प्रकार अलग अलग भोजन की सामग्री जैसा केस है, जैसा उसकी पाचन की क्षमता है, उसके अनुरूप उसको पवाया जाता है। आप सब लोग, हम सब लोग मिलकर के उस सेवा सामग्री की सेवा का लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं। बंधुओं, सेवा के अनेकों सैकड़ों हजारों प्रकार है। कुल मिलाकर विषय खाली इतना है, हम किस प्रकार से गौमाता की सेवा से जुड़े हैं।
मेहसाणा देख लो गणपत भाई माली है ना।
आप सब लोगों से आग्रह है गौमाता की सेवा में तन मन से जुड़ें।
डीसा वाला एमने।